इस लेक्चर में MSP यानी कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस, हिंदी में बोलते हैं न्यूनतम समर्थन मूल्य, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। देखो, जो किसान आंदोलन चल रहा था उसने डिमांड ये की थी कि एक एक्ट लाया जाए, कानून बना के एक गारंटी दे सरकार कि MSP पे ही खरीदेगी सरकार, यानी कि MSP से नीचे नहीं खरीदेगी, एक्ट बना के ये गारंटी दे। तो ये डिमांड कर रहे हैं एक्ट बनाने की, तो अगर एक्ट आ गया तो उसके क्या नुकसान होंगे ये जानेंगे हम, और MSP क्या है डिटेल में जानेंगे, पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। अभी न्यूज में क्यों है, बीजेपी के एक एमपी हैं वरुण गांधी जी, उन्होंने प्राइवेट बिल इंट्रोड्यूस किया अभी पार्लियामेंट में मिनिमम सपोर्ट प्राइस के लिए, यानी कि एक एक्ट बनाने के लिए, कानून बनाने के लिए MSP के लिए, क्रॉप्स जो भी हैं जिनके लिए MSP अनाउंस किया जाता है। तो ये प्राइवेट मेंबर बिल क्या होता है पहले ब्रीफली डिस्कस कर लेते हैं। देखो, एक पब्लिक बिल होता है और एक प्राइवेट बिल। पब्लिक बिल का मतलब यह है, अगर कोई मिनिस्टर, देखो जो रूलिंग पार्टी है जैसे बीजेपी, इसके मिनिस्टर होंगे जनरली, तो अगर कोई मिनिस्टर पद पे है जैसे होम मिनिस्टर या लॉ मिनिस्टर या एचआरडी मिनिस्टर यानी कि एजुकेशन मिनिस्टर या कोई फॉरेन अफेयर मिनिस्टर हो, फाइनेंस मिनिस्टर हो, अगर ये मिनिस्टर मंत्री कोई बिल को पेश करता है पार्लियामेंट में तो उसे बोलते हैं पब्लिक बिल, यानी कि वो पब्लिक एक्ट बनेगा। और अगर कोई मिनिस्टर के अलावा कोई भी मेंबर है पार्लियामेंट में, चाहे वो रूलिंग पार्टी का हो बीजेपी का, चाहे बीजेपी के अलावा किसी और पार्टी का, वो मिनिस्टर नहीं है, चाहे बीजेपी का पार्टी का ही क्यों नहीं, जो रूलिंग पार्टी है यानी कि जो रूल कर रही है अभी सरकार जिसके हाथ में है, तो चाहे किसी भी पार्टी का हो, मिनिस्टर के अलावा सारे प्राइवेट मेंबर बोलते हैं उन्हें। और अगर वो प्राइवेट मेंबर पार्लियामेंट में बिल इंट्रोड्यूस करे, पेश करे, तो वो बिल कहलाता है प्राइवेट मेंबर बिल। तो ये अभी प्राइवेट मेंबर बिल पेश किया MSP को कानून में लाने के लिए। तो इस बिल का क्या ओवरव्यू है जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस को ये सपोर्ट कर रहा है, ये एग्री प्रोड्यूस बिल 2021, क्या प्रोविजन है इसमें? ये लीगली गारंटी देगा MSP की। इसके लिए लगभग फाइनेंशियल आउटले 1 लाख करोड़ रुपीज में होगी, यानी कि क्रॉप जो खरीदेगी MSP पे सरकार 1 लाख करोड़ रुपीज के लगभग इसकी वैल्यू आएगी। लीगली गारंटी का मतलब है कि एक्ट बन जाएगा तो लीगली गारंटी हो जी हो जाएगी, यानी कि कानून के द्वारा MSP दिया जाएगा। अभी कानून थोड़ी नहीं है, गवर्नमेंट अनाउंस करती है अभी। जो ये प्रोवाइड करेगी प्रोविजन इसके लिए कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो 22 क्रॉप के लिए लीगली गारंटी देगी, ये लीगली गारंटी देगी 22 क्रॉप के लिए, और कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन से 50% ज़्यादा प्रॉफिट मार्जिन रखेगी, यानी कि किसान को फसल उगाने में जितना लागत आ रही है, जितनी कॉस्ट आ रही है, उससे 50% ज़्यादा उसको मूल्य निर्धारित करके देंगी MSP। जो कोई भी फार्मर है, अगर MSP से कम उसको दाम मिलता है अपनी क्रॉप पे, जैसे मान लो दाम चल रहा है 100 रुपये किलो हिसाब से चल रहा है किसी क्रॉप का, और अगर उसे मान लो 60 रुपये किलो हिसाब से खरीदी गई है उसकी क्रॉप, तो जो ये 40 रुपये का गैप है ये सरकार उसे कंपनसेशन देगी, मुआवजा देगी। समझ गए? ये भी इसमें प्रोविजन रखा गया है।
और जो पेमेंट होगी वो डायरेक्टली किसान के अकाउंट में विद इन टू डेज, दो दिन के अंदर अंदर किसान के अकाउंट में डायरेक्टली ट्रांसफर कर दी जाएगी। तो ये कुछ प्रोविजन है। तो इसके क्या सिग्निफिकेंस है, क्या इसके इंपॉर्टेंस है? देखो, अगर गारंटीड MSP डिक्लेयर कर दिया, इससे फार्मर की जो क्या है 93 मिलियन एग्रीकल्चर जो हाउस होल्ड है उनकी कंडीशन इंप्रूव हो सकती है और रूरल इकोनॉमी में रिसर्जेंस आ सकता है। रूरल इकोनॉमी यानी कि ग्रामीण क्षेत्र में जो इकोनॉमी अर्थव्यवस्था वो डेवलप हो सकती है इसकी वजह से। तो MSP है क्या, पहले ये जानेंगे और कैसे डिफाइन करते हैं इसको, और अगर इसके लिए एक्ट बना दिए जाए, लीगल गारंटी दे दें, तो इससे नुकसान क्या होंगे, वो नुकसान हमारे लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है। क्योंकि देखो यूपीएससी पूछती है क्रिटिकली एग्जामिन करो कि अगर एक्ट बना दिया तो उसके आलोचनात्मक पुष्टि करो, आलोचना करो, क्या बुराई होंगी, क्या चैलेंज होंगे, क्या चुनौतियां होंगी, तो वो हम लास्ट में डिस्कस करेंगे। मोस्ट इंपोर्टेंट है वो इसका पार्ट। तो ये MSP क्या है? MSP वो रेट है जो गवर्नमेंट प्रॉमिस करती है, किसानों से वादा करती है फसल बोने से पहले कि आपकी फसल को हम, आपकी ग्रेन है जो फसल है, किसानों से हम इस प्राइस पे खरीदेंगे। यानी कि फसल बोने से पहले, before sowing the crop, crop बोने से पहले, फसल बोने से पहले जिस प्राइस को अनाउंस करती है, जैसे मान लो गेहूं बोने वाले हैं किसान, दिसंबर में नवंबर में बोते हैं, उससे पहले अनाउंस कर दे कि हम मान लो बीस रुपए किलो के हिसाब से गेहूं खरीदेंगे, तो बीस किलो के हिसाब से जो ये रुपये दिए गए, तो ये हो गया MSP किसका, गेहूं का। अब देखो ये खरीफ और रबी क्रॉप सीजन दोनों के लिए अनाउंस की जाती है, यानी कि साल में दो बार 23 क्रॉप के लिए अनाउंस की जाती है हमारे इंडिया में MSP. 22 plus one, 22 plus one क्यों कह रहा हूं मैं, क्योंकि 22 क्रॉप्स के लिए तो MSP वर्ड ही यूज किया जाता है, और एक क्रॉप है शुगर केन यानी कि गन्ना, उसके लिए एफआरपी यूज किया जाता है। फ्यून ये है फेयर एंड रिम्यूनरेटिव प्राइस, ये गन्ने के लिए शुगर केन के लिए अनाउंस किया जाता है, उसका नाम एम एफ आर पी है, है सेम चीज, बस नाम चेंज कर दिया। तो ये 23 क्रॉप के लिए साल में दो बार अनाउंस करती है। खरीफ क्रॉप का मतलब है जून से सितंबर में जो बोई जाती है हमारे देश में क्रॉप, उन्हें खरीफ की क्रॉप बोलते हैं, खरीफ की फसल। और रबी की जो सर्दियों में बोई जाती हैं, विंटर सीजन में, लगभग नवंबर से लेकर मार्च अप्रैल तक जो उगाई जाती हैं, उन्हें रबी क्रॉप बोलते हैं। तो ये जो MSP है, देखो अनाउंस किया गवर्नमेंट ने, यानी कि फसल बोने से पहले अनाउंस किया गवर्नमेंट ने, तो वो तो हो गया MSP. अब गवर्नमेंट अगर देखो जब खरीदेगी फसल, किसान लेके आएगा मंडी में, मंडी में जो लेके आएगा एपीएमसी मंडी जिसे बोलते हैं, एपीएमसी मंडी, एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट कमेटी, जो ये मंडी में जब लेके आएगा, जब उस प्राइस पे गवर्नमेंट खरीदेगी, वो देखो गारंटी दी थी कि MSP पे खरीदेंगे, तो MSP से नीचे तो नहीं खरीदेगी, ऊपर खरीदेगी। चाहे MSP पे जैसे बीस रुपए किलो गेहूं के लिए, वीट के लिए अनाउंस किया था, अब गवर्नमेंट चाहे बीस रुपए पे खरीदे या बीस से ऊपर खरीदे, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, किसी पे भी। अब इस प्राइस पे जब गवर्नमेंट खरीद रही है, अब गवर्नमेंट खरीद रही है, परचेज कर रही है किसान से, जिस प्राइस पे, जिस प्राइस पे खरीद रही है उसे बोलेंगे प्रोक्योरमेंट प्राइस, प्रोक्योरमेंट प्राइस बोलते हैं उसे।
और अगर जैसे अब इसने एफसीआई है जो फ़ूड कॉरपोरेशन ऑफ़ इंडिया, उसने अपने भंडार में यानी कि स्टोरेज कैपेसिटी में भर लिया, अब ये डिफरेंट डिफरेंट स्टेट को देगी, स्टेट को इशू करेगी। यानी कि जो स्टेट लेना चाहे भाई साहब, अब क्योंकि गरीब लोगों को भी तो गेहूँ देना पड़ता है पीडीएस सिस्टम में, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में, तो स्टेट गवर्नमेंट खरीदेगी एफसीआई से। अब एफसीआई जिस प्राइस में, जिस मूल्य पर स्टेट गवर्नमेंट को बेचेगी उसको बोलते हैं Issue price. तो इस प्राइस में दिक्कत नहीं होनी चाहिए। MSP क्या है, Issue price क्या है और ये प्रोक्योरमेंट प्राइस क्या है, तो इन तीनों में कोई आपको कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। अब कैलकुलेट कैसे किया जाता है MSP को, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, न्यूनतम समर्थन मूल्य को कैसे कैलकुलेट किया जाता है। देखो गवर्नमेंट कैसे कैलकुलेट करती है इसको। गवर्नमेंट फार्मर से जो परचेज करती है क्रॉप, वो कैलकुलेट करती है कम से कम डेढ़ गुना ज़्यादा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन हो, ये उसका तय करती है। यानी कि किसान की लागत अगर सौ रुपये आई है फसल उगाने में तो इससे डेढ़ गुना ज़्यादा हो, इससे लगभग, यानी कि लगभग 150 से ज़्यादा ही प्राइस दें उसे, उसकी फसल का डेढ़ गुना ज़्यादा हो कम से कम। ये यूनियन बजट आया था 2018-19 का, उसमें गवर्नमेंट ने अनाउंस किया था कि कम से कम 1.5 टाइम्स ज़्यादा, डेढ़ गुना ज़्यादा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन का किसान को MSP दिया जाएगा। और MSP को साल में दो बार इसे फिक्स करती है गवर्नमेंट। और किसकी रिकमेंडेशन पे करती है गवर्नमेंट? देखो रिकमेंडेशन का मतलब सिफारिश, सिफारिश देता है ये commission, commission for agriculture cost and prices, ये सीएपी। ये भाई साहब रबी और खरीफ सीजन के लिए साल में दो बार रिकमेंडेशन देता है, सिफारिश देता है गवर्नमेंट को सीएसीपी। ये रिकमेंडेशन देता है बस, फाइनल अप्रूवल कौन देगा? गवर्नमेंट। और गवर्नमेंट की तरफ से कौन देगा? Cabinet committee on economic affair. ये कमेटी का भाई साहब एक बार पूछ लिया था यूपीएससी ने, याद रखना है। Cabinet committee on economic affairs final approval देती है, यानी कि अपना फाइनल डिसीजन कौन लेगी? ये कमेटी। और इसको हेड कौन करते हैं? खुद प्राइम मिनिस्टर इसके चेयरमैन होते हैं इस कमेटी के। तो रिकमेंडेशन सिफारिश कौन करता है? सीएपी, सीएसीपी। ये कमीशन, ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, एक्ट बना के बनाया गया था, संविधान में कोई प्रोविजन नहीं है इसके, एक्ट बना के, कानून बना के बनाया गया है इसे। तो ये रिकमेंडेशन देगी और सीए जो सीसीई है, यानी कि cabinet committee on economic affair, CCEA, EA, तो ये फाइनल अप्रूवल देती है। जो प्रोडक्शन कॉस्ट है ये निर्धारित कैसे करते हैं, कैसे करते हैं कि इतनी लागत आई है किसान की, इसके तीन तरीके हैं, A two F L C two. ये क्या है इसे डिस्कस करते हैं। देखो ए टू का मतलब है किसान ने जितना खर्चा किया फसल बोने पे, जितना भी उसका एक्सपेंसेस हुआ, चाहे कैश में चाहे काइंड में, किस में भी, उसने जितना भी लेबर लगाई, जितने सीड खरीदा, बीज खरीदने में लागत आई, फर्टिलाइज खाद गेरा, केमिकल्स वगैरह यूज किए, लेबर लगाई हायर की, लेबर लगा के काम करवाए उससे, फ्यूल खर्च किया, ट्रैक्टर में जो ईंधन लगाया वो सब कुछ, या इरिगेशन सिंचाई करने में जो खर्चा आया, जो भी खर्चा आया वो सब ए टू कॉस्ट में गिनी जाती है।
अब A two plus F L का मतलब है फैमिली लेबर। देखो किसान के जो फैमिली मेंबर होते हैं, जो उसके परिवार के लोग, वो भी तो खेत में काम करते हैं ना। अब जब वो खेत में काम करते हैं उनकी तो भाई साहब कोई सैलरी दे नहीं रहा, उनकी मजदूरी कौन काउंट कर रहा है? तो अगर जो फैमिली मेंबर ने काम किया है उसकी लागत को भी काउंट किया जाए तो ये हो जाएगा A two plus F L, यानी कि जो फैमिली लेबर की भी सैलरी इसमें जोड़ दी। अब ये A two plus F L हो गया। देखो जो लगभग जो गवर्नमेंट है वो A two plus F L पे ही देती है MSP ज़्यादा से ज़्यादा, वरना जनरली ए टू को काउंट करती है, ए टू का डेढ़ गुना देती है, लेकिन अगर ज़्यादा से ज़्यादा देना चाहे तो A two plus F L पे ही देती है। लेकिन नेक्स्ट आता है सी टू, जिसकी किसान डिमांड करते हैं, फार्मर कहते हैं हमें सी टू कॉस्ट का दो। सी टू क्या है? A two plus F L तो है ही, प्लस में वो भी। अगर किसान अपनी भूमि को, जो उसके पास भूमि जिस पे खेती कर रहा है, अगर उसने खेती ना की होती, अगर उसने रेंट पे दी होती, किराए पे दी दे, दे दी होती, तो उसे साल में वो किराया भी तो मिलता, उस पर इंटरेस्ट भी मिलता, ब्याज भी मिलता। तो अगर इस लैंड के किराए को और इंटरेस्ट को भी जोड़ दिया जाए तो ये हो जाएगी सी टू कॉस्ट, यानी कि A two plus F L तो हो जाएगी, प्लस हो जाएगा लैंड रेंट, जो उसका लैंड रेंट होता है यानी कि उसका किराया होता भूमि का, और उसका इंटरेस्ट होता, उसका ब्याज होता उस पैसे का, तो ये जोड़ दे तो ये हो जाएगी सी टू। तो किसान डिमांड करते हैं कि हमें सी टू कॉस्ट पे दो, हमें नहीं चाहिए A two plus F L पे भी, तो ये किसान डिमांड करते हैं। अब MSP की लिमिटेशन क्या है, कमियाँ क्या हैं? लिमिटेशन का मतलब कमियाँ, प्रॉब्लम। मेजर प्रॉब्लम है कि गवर्नमेंट जो मशीनरी है वो कुछ ही क्रॉप को MSP पे खरीदती है। देखो अनाउंस तो कर देती है 23 क्रॉप के लिए, घोषणा कर देती है, लेकिन खरीदती कुछ ही कॉस्ट को, केवल वीट और राइस, गेहूँ और राइस की जो क्रॉप है वही फूड कॉर्पोरेशन ऑफ जो इंडिया है, ये एफसीआई खरीदती है गवर्नमेंट की तरफ से, ये कॉर्पोरेशन ये राइस और वीट को ही अधिकतर प्रोक्योर करती है, खरीदती है अंडर पीडीएस सिस्टम। और जो स्टेट गवर्नमेंट है देखो वो भी क्या है, जो किसान देखो मंडी के पास है वो तो कंप्लीटली उनकी फसल को खरीद लेगी, और जिनकी फसल खरीद ली वो तो भाई साहब बेनिफिट उनको तो होगा, किसानों को फायदा, और जिनकी नहीं खरीदी वो किसान भाई साहब नुकसान होगा उनको तो। यानी कि जिस स्टेट में गवर्नमेंट कंप्लीटली किसानों की फसल को खरीद लेती है उन किसानों को फायदा होगा, और जिस स्टेट, जिस स्टेट की गवर्नमेंट किसानों से नहीं खरीदती है, बहुत सारे किसान बच जाते हैं, उसको तो नुकसान ही होगा ना। MSP क्या है, इसमें देखो बिचौलिए भी हैं। MSP जो सिस्टम है प्रोक्योरमेंट का, जैसे किसान लेके जाते हैं मंडी में, मंडी में मिडल मैन बिचौलिए होते हैं, कमीशन एजेंट होते हैं, एपीएमसी जो मंडी होती है, एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट कमेटी, जो मंडी, जिस मंडी में बेचने जाते हैं किसान, उसके जो ऑफिसर अफसर होते हैं वो भी बीच में होते हैं। और देखो किसान ऐसा नहीं है जब मंडी में रखता है अपना ये जगह लेता है, इस जगह के भी फीस लेते हैं, चार्ज ले लेते हैं एपीएमसी मंडी, समझ रहे हो, ये भी फीस ले लेते हैं। तो इतने सारे ये भी इसके प्रॉब्लम है। अब नेक्स्ट ये है कि इसके पीछे कि MSP को ये लीगलाइजेशन करने की जो डिमांड हो रही है, इसके पीछे राशनल क्या है, क्या इसके पीछे भाई साहब क्या नाता है कि MSP के लिए कानून बनाया जाए। देखो फार्मर क्या है, MSP से नीचे कभी-कभी अपना फसल को बेचना पड़ता है। क्यों? क्योंकि देखो कोई स्टैट्यूटरी बैकिंग तो है नहीं, कोई कानून तो बना हुआ नहीं, तो यानी कि लीगल मैटर ऑफ राइट तो नहीं है किसान के लिए कि वो डिमांड कर दे कि ये एक्ट बना हुआ है खरीदेगी नहीं। सिर्फ सरकार ने घोषणा की है भाई साहब, और घोषणा का मतलब वादे किए हैं, और सरकार तो वादा करती है और वादे से मुकरना तो भाई साहब सरकार का काम है। अब देखो ये कोई गारंटी तो है नहीं किसान जाके ये कोर्ट में केस कर दे कि ये कानून बना हुआ है, तो स्टैट्यूटरी बैकिंग नहीं है, स्टैट्यूटरी का मतलब कोई कानून नहीं है। तो ये जो MSP डिक्लेयर करती है किसान के बहुत बार केवल वीट और राइस ही लगभग खरीदे जाते हैं MSP पे, बहुत सारी फसल उससे नीचे ही खरीदी जाती है, तो ये नुकसान है। इसलिए कह रहे हैं कि लीगल गारंटी दो, कानून बनाओ, किसान इसीलिए डिमांड करते हैं। एक है लिमिटेड प्रोक्योरमेंट बाय गवर्नमेंट। देखो बहुत सारी फसलों को खरीदती नहीं है, केवल देखो वीट और राइस को खरीदते हैं, और वीट और राइस को भी जितना उगता है ना हमारे देश में उसका भी वन थर्ड, केवल वन थर्ड खरीदती है, और उसमें भी वन थर्ड में भी आधा तो वीट और राइस, गेहूं चावल पंजाब और हरियाणा दो स्टेट से ही खरीदती है। टेन टू ट्वेंटी परसेंट उसमें से पल्स और ऑयल सीड, दाल और जो तेल वाली फसलें हैं उनको खरीदती है। जो शांता कुमार कमेटी बैठी थी 2015 में, इसने रिपोर्ट दी थी अपनी। इस रिपोर्ट में कहा था केवल 6% फार्म हाउस होल्ड अपने वीट और राइस को MSP के रेट पे बेच पाते हैं, बाकी के 94% किसान अपने फसलों को MSP के रेट पे बेच ही नहीं पाते, तो उनको ये MSP मिलता ही नहीं है इस प्राइस पे। तो ये तो हो गया कि अगर ये लीगलाइज की डिमांड क्यों कर रहे हैं, क्यों चाहते हैं कानून बनवाना किसान। तो अब ये कानून बना दी भी दिया, ये कानून बनाने से यानी कि MSP को लीगलाइज करने से, कानून बनाने से क्या-क्या चैलेंजेस हैं, क्या-क्या चुनौतियां हैं, क्या प्रॉब्लम है अगर कानून बना दिया तो। देखो सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है वो है स्टैट्यूटरी MSP is unsustainable, unsustainable होगा। नीति आयोग की एक एग्रीकल्चर इकोनॉमिस्ट है जिनका नाम है रमेश चंद। रमेश चंद जी ने ये आर्गुमेंट दिए MSP के अगेंस्ट में। MSP वो नहीं चाहते, वो कह रहे हैं अगर मान लो MSP के लिए लीगल कानून बना दिया और फिक्स्ड कर दिया और गवर्नमेंट अगर प्री डिटरमाइंड प्राइस पे ही उसे खरीदेगी, देखो गवर्नमेंट तो खरीदती नहीं है सारे को, प्राइवेट ट्रेडर भी तो खरीदते हैं। देखो मंडी में जब कभी आप जाओगे तो प्राइवेट ट्रेडर आते हैं, व्यापारी, जिनकी कंपनियां होती हैं, मिल चल रही होती है, आटे की मिल चल रही है, आटे की मिल गेहूं खरीदने आएगी, वो आटा बेचेगी, जैसे आशीर्वाद आता है आटा है, या फिर जैसे शक्ति भोग आटा है, तो ये खरीदेंगी कंपनियां गेहूं को, और चावल वाली कंपनी चावल वाली को चावल को खरीदने आएंगे प्राइवेट ट्रेडर। तो देखो अगर प्राइवेट ट्रेडर को प्री डिटरमाइंड प्राइस पे ही खरीदना है तो उसको क्या होगा, अगर मान लो MSP डिफाइन किया गेहूं का बीस रुपए किलो और MSP डिफाइन किया था फसल बोने से पहले, यानी कि जब फसल कटेगी चार पांच मार चार पांच महीने बाद मार्च अप्रैल में, तो उस टाइम पे गेहूं का प्राइस जो मार्केट में चल रहा है वो है केवल चौदह रुपये किलो या बीस रुपये से कम है, मान लो कितना भी है, चौदह, पंद्रह, सोलह जितने हैं, यानी कि कहने का मतलब ये है कि जितना अनाउंस किया था MSP उससे कम मार्केट रेट चल रहा है। तो किसान तो भाई साहब इसलिए खुश होते हैं कि मार्केट रेट कुछ भी रहे, उसका तो MSP मिलना चाहिए। चाहे मार्केट रेट मान लो पच्चीस रुपये किलो होगा तो तो भी क्या है, बीस रुपये किलो में ही खरीदी जाएगी उसकी फसल किसान की। लेकिन मान लो चल रहा है चौदह रुपये किलो के हिसाब से, पंद्रह रुपये किलो के हिसाब से, तो प्राइवेट ट्रेडर क्यों खरीदेगा इस पे, ये बताओ। जो प्राइवेट लोग हैं, ट्रेडर हैं, उद्योगपति हैं, वो क्यों खरीदेंगे? क्योंकि उन्हें तो क्यों, क्योंकि प्रोडक्शन उनका पहले ही ज़्यादा हो रहा है डिमांड से ज़्यादा, डिमांड जितनी है मार्केट में उससे ज़्यादा वो प्रोड्यूस कर रहे हैं। ऑलरेडी उनके पास मान लो आटा उतना डिमांड में जितना है उससे ज़्यादा पड़ा हुआ है मिल में, स्टोरेज में। अब प्राइस गिर गया तो वो क्यों खरीदेगी, गेहूँ क्यों खरीदेगी? तो जब खरीदेगी नहीं तो भाई साहब ये गवर्नमेंट के ऊपर सारा का सारा बर्डन आ जाएगा, सारा जो बोझ है गवर्नमेंट को, क्योंकि गवर्नमेंट ने भाई साहब कानून बना दिया, अगर कोई नहीं खरीदेगा तो खरीदेगा तो गवर्नमेंट खरीदेगी, तो गवर्नमेंट को बीस रुपए के किलो के हिसाब से MSP के हिसाब से ही खरीदना पड़ेगा। तो सारा बर्डन किसके हाथ में आ जाएगा, गवर्नमेंट के हाथ में, यानी कि गवर्नमेंट को सारा का सारा खरीदना पड़ेगा और गवर्नमेंट का पैसा भाई साहब खर्च होगा सारा। यानी कि इसमें करप्शन का स्कोप भी बहुत ज़्यादा, भ्रष्टाचार का, क्योंकि जब गवर्नमेंट खरीदेगी भाई साहब ये वीट और राइस का लीकेज हो सकता है, गोडाउन से राशन शॉप से चुराया जा सकता है, क्योंकि पड़ा ही रहेगा वहाँ, तो गवर्नमेंट किसको देने जाएगी। नेक्स्ट है कि डिस्पोजल प्रॉब्लम भी होगी। डिस्पोजल प्रॉब्लम क्या है, जैसे सीरियल और राइस, सीरियल और राइस, ये मतलब सीरियल और पल्सेस हो गए, दाल और ये मोटे अनाज, ये देखो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन में बेचे जाते हैं। जो पीडीएस सिस्टम है ना, बीपीएल फैमिली वालों को जिनका येलो कार्ड होता है या पिंक कार्ड होता है अंत्योदय योजना के तहत, जो बीपीएल वाले होते हैं बिलो पॉवर्टी लाइन, गरीब लोगों को हर महीने जो राशन देते हैं, गेहूं, चावल, चीनी वगैरह, ये देखो पीडीएस सिस्टम है, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, तो इसमें ये सीरियल और पल्सेस बेच दिए जाते हैं। लेकिन जो बाकी की फसलें हैं जैसे नाइजर सीड हो गया, सेसामम तिल का हो गया, सेफ फ्लावर ये भी एक फसल है, इनको कैसे भाई साहब, इनके लिए तो कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम हो जाएगा, इनको कहाँ पे बेचोगे। नेक्स्ट है कि इन्फ्लेशन बढ़ जाएगी। देखो जब हायर प्रोक्योरमेंट कॉस्ट रहेगी, जैसे बीस रुपए पे अनाउंस किया था MSP गेहूं का और इसका प्राइस अभी पंद्रह रुपए किलो के हिसाब से चल रहा है, और गवर्नमेंट अगर इसे बीस रुपए किलो के हिसाब से ही खरीदेगी, क्योंकि कानून बना दिया खरीदना पड़ेगा, तो भाई साहब फूड ग्रेन का प्राइस है जो मार्केट में बढ़ जाएगा, क्योंकि गवर्नमेंट जब इतने में खरीदेगी तो भाई साहब इससे कम तो बेचना नहीं चाहेगी ना, तो मार्केट में प्राइस बढ़ जाएगा, यानी कि महंगाई बढ़ जाएगी, इन्फ्लेशन बढ़ जाएगी, और भाई साहब ये पुअर लोगों को अफेक्ट करेगी, क्योंकि गरीब लोगों को भी तो ध्यान करना, वो कैसे खरीद पाएंगे इतने किलो के हिसाब से जब मार्केट में चौदह रुपये के खिलाफ किलो के हिसाब से चल रहा है रेट। तो ये फार्म के एक्सपोर्ट पे भी ये इम्पैक्ट डालेगा, प्रभाव डालेगा, क्योंकि फार्म एक्सपोर्ट जो अभी कृषि जो एक्सपोर्ट किया जा रहा है लगभग टोटल एक्सपोर्ट का 11% कंट्रीब्यूट करता है। और अगर देखो इंटरनेशनल मार्केट में गेहूं का प्राइस कम चल रहा है और जो, जो गवर्नमेंट ने खरीदा वो बीस रुपये किलो के हिसाब से खरीदा किसान से, और इंटरनेशनल मार्केट में भी कम चल रहा है, तो MSP जब इससे ज़्यादा होगा तो भाई साहब ये जो फार्म एक्सपोर्ट करके यहाँ से निर्यात करके बेच के दूसरे देशों को ये पैसे कमाती है गवर्नमेंट, तो उसमें भी नुकसान होगा।
यानी कि लीगल गारंटी जब MSP से ज़्यादा होगी तो देखो डब्ल्यूटीओ में भी अपोजिशन देखने से मिल सकता है। डब्ल्यूटीओ वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है, इसके कुछ रूल्स हैं, इसके जो एक सब्सिडी है इसकी तीन, अंबर बॉक्स सब्सिडी है, एक ब्लू बॉक्स सब्सिडी है, ये सब्सिडी है इसकी, अंबर ब्लू और सब्सिडी करके। तो इनमें भी देखो ये रोक लगाती है कि कोई कंट्री MSP ज़्यादा नहीं देगा अपने देश में। इससे पहले देखो चाइना दे रहा था MSP अपने देश में एग्रीकल्चर के लिए बहुत ज़्यादा, तो यूएस ने केस दर्ज कर दिया डब्ल्यूटीओ में, तो यूएस इसके अगेंस्ट, चाइना के अगेंस्ट डब्ल्यूटीओ में 2019 में केस जीत गया था। तो अगर MSP जब ज़्यादा देगा भारत अपने किसानों को, तो कोई कंट्री डब्ल्यूटीओ में केस कर सकती है इसके खिलाफ, तो ये भी एक प्रॉब्लम है। यानी कि सारा का सारा बर्डन खरीदने का गवर्नमेंट के पास ही आ जाएगा कि मार्केट में प्रोक्योर करना पड़ेगा सारा उसको, क्योंकि प्राइवेट प्लेयर तो खरीदेंगे नहीं, तो सारा गवर्नमेंट के ऊपर ही बोझ आ जाएगा। एक डिमांड्स फॉर अदर सेक्टर, देखो अगर मान लो 23 क्रॉप को लीगल गारंटी दे दी और गवर्नमेंट इन्हें 100% प्रोक्योर करेगी, यानी कि सारे के सारे प्रोक्योरमेंट कर लेगी, खरीद लेगी, तो भाई साहब क्या और सेक्टर, क्योंकि 23 क्रॉप ही थोड़ी ना उगाई जाती है हमारे देश में, फ्रूट भी हैं, फल सब्जियां हैं जिनकी कोई MSP गारंटी दी नहीं जाती, तो ये सेक्टर भी तो डिमांड करेंगे, ये भी तो कहेंगे हमें भी MSP दो, फसल ये सब्जी उगाने वाले किसान, फल उगाने वाले किसान जो हैं ये भी डिमांड करने लगेंगे, तो ये एक डिमांड बढ़ जाएगी, फिर और बोझ बढ़ जाएगा सरकार पे। तो ये कुछ चुनौतियां हैं इसमें, यही था इस लेक्चर में।